दोस्तों इस बात में कितनी सच्चाई है कि there is no life in MR job, MR job में कोई लाइफ नहीं है। दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, फिर आप डिसाइड करिएगा, खुद डिसाइड करके मुझे डालिएगा कमेंट्स की लाइफ है या नहीं, आप क्या सोचते हैं, आपका क्या विचार है, मुझे जरूर बताइएगा। इन टर्म्स ऑफ कंडीशन, अगर सैलरी की बात करूं मैं यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए कैसा होता है, ये वेरी करता है कंपनी टू कंपनी। आप कौन सी कंपनी को ज्वाइन कर रहे हैं उस हिसाब से आपको पैकेज मिलता है। लॉन्चिंग कंपनी थोड़ा मोटा, छोटा मोटा पैकेज, स्मॉल कंपनी छोटा मोटा पैकेज, बड़ी कंपनी अच्छा खासा पैकेज, लेकिन उस हिसाब से आपका कम्युनिकेशन नॉलेज English भी होना है बहुत जरूरी, जिसको ना समझे बिल्कुल भी मजबूरी। लॉन्चिंग कंपनी में आपका हो जाएगा सिलेक्शन, फिर वहाँ पे आप छः महीने एक साल काम करेंगे, सर्वाइव करेंगे, आपका सैलरी में ग्रोथ मिल जाएगा, लेकिन कितना मिलेगा वो वेरी करता है कंपनी टू कंपनी। अगर मैं बात करूं 100% तो 100% में से 50% डिपेंड करता है आप कौन सी कंपनी में जा रहे हैं, वो बहुत डिपेंड करता है, उस हिसाब से आपको salary, DA, TA, travelling expense and all thing सब कुछ मिलता है। तो यहाँ पे आप अगर मैं सैलरी की बात करूँ तो 7 से लेकर के 15,000, 18,000 तक आपको मिल जाता है। ये वेरी करता है कंपनी टू कंपनी। अब डिसाइड करिएगा कि आपको 7,000 में लाइफ बनानी है या 15,000 में या फिर 18,000 में, राइट। डीए भी वेरी करता है कंपनी टू कंपनी, कहीं पे 120 रुपये दिन का, कहीं पे 130, कहीं 140, कहीं 250, कहीं 200 और किसी किसी कंपनी में 300 रुपीज़ डीए होता है एमआर को। मैं यहाँ बात कर रहा हूँ medical representative. Okay, any confusion, any doubt? अब यहाँ बात करते हैं वर्किंग स्ट्रेटेजी। अगर आप मन लगा के काम करेंगे, मेहनत से काम करेंगे तो आपकी ग्रोथ होती रहेगी। अगर काम चोरी करेंगे तो ग्रोथ कहाँ से होगी? फॉल्स रिपोर्टिंग में पकड़े गए, काम करते फॉल्स रिपोर्टिंग में पकड़े गए, काम चोरी करते पकड़े गए, तो कंपनी आपको तुरंत निकाल देगी, टर्मिनेट कर देगी या फिर आपको बोलेगी रिजाइन कर दो। तो यहाँ पे आपकी लाइफ हो गई स्पॉइल। तो लाइफ कहाँ से बनेगी? लाइफ बिल्कुल भी नहीं बनेगी। तो in terms of condition means what? False reporting, काम चोरी and all things, life spoil. In terms of condition of what? Hard working, smart working, काम करते रहेंगे, चिल्लाते रहेंगे, ग्रोथ देते रहेंगे और आपका इंक्रीमेंटल ग्रोथ बढ़ता रहेगा। एक ही कंपनी में कांस्टेंट काम करते रहेंगे तो आपकी लाइफ क्या होगी? बनती रहेगी। ना अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि यहाँ पे प्रमोशन के बेसिस के ऊपर क्या वाकई में लाइफ बनती है। तो यस दोस्तों, अगर आप एज ए एम आर काम करना चाहते हैं और वही बड़ी कंपनी में आप एज ए एम आर करके काम कर रहे हैं 10 साल 12 साल से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप ग्रोथ लेते हैं as A ABM, as a RSM, ZSM, NSM, तो आपकी सैलरी उस पोस्ट के हिसाब से बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती थी। लेकिन उसके लिए भी आपको खुद के ऊपर काम करना होगा। मीन्स what? Communication को बढ़ाना होगा, प्रोडक्ट नॉलेज को बढ़ाना होगा, टीम हैंडलिंग, एरिया का नॉलेज, डॉक्टरों से रिलेशनशिप, स्टॉकिस्ट, स्टॉकिस्ट से relation and all thing you will have to build.
तो ये सब चीज़ें आपको करनी पड़ेगी और English बहुत है ज़रूरी, इसको बिल्कुल भी ना समझो मजबूरी अगर आप उस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपकी ग्रोथ और लाइफ बनती रहती है, जैसे जैसे आपको ग्रोथ बनती रहती है, मतलब बढ़ती रहती है, मिलती रहती है। लेकिन वही अगर आप छोटी कम मोटी कंपनी में एज ए MR करके सर्वाइव कर रहे हैं 10-12 साल से, तो आपका सैलरी बढ़ेगी लेकिन उतनी नहीं बढ़ेगी। काम होता रहेगा, होता रहेगा, लेकिन लाइफ भी वैसे ही चलती रहेगी, चलती रहेगी। फिर उस टाइम कंपेयर मत करिएगा कि उसको इतनी सैलरी मिल रही है, मुझे इतनी सैलरी क्यों मिल रही है। मेरे भाई, उसकी कंपनी अलग है, आपकी कंपनी अलग है, कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। बड़ी कंपनी का बड़ा पैकेज, छोटी कंपनी का छोटा पैकेज। तो यहाँ पे आप कैसा होता है कि अगर आपका क्वालिफिकेशन बी फार्मा है या फिर एम फार्मा है और एमएससी है, बीएससी है, और अगर आप राइट कंपनी में चले गए हैं जहाँ पे आपको आपके क्वालिफिकेशन के हिसाब से होना चाहिए था, तो आपको वहाँ पे आपको उस हिसाब से पैकेज भी मिलेगा, सैलरी भी मिलेगी। लेकिन अगर आप इसी क्वालिफिकेशन के लेकर के किसी लॉन्चिंग कंपनी में जाएंगे तो वो आपको इतना अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, आपको उतना पैकेज नहीं दे पाएंगे। हाँ, अगर आप सोच रहे हैं कि फॉर एक्सपीरियंस पर्पज़ ज्वाइन कर लेते हैं, उसके बाद छोड़ देंगे कंपनी और एक साल के बाद कोई बड़ी कंपनी ज्वाइन कर लेंगे, बराबर एग्री करता हूँ, लेकिन फिर आपको, आपको उस हिसाब से आपका कम्युनिकेशन नॉलेज, प्रोडक्ट नॉलेज बढ़ाना होगा। एक साल जो आप स्पेंड करेंगे किसी भी कंपनी में, उस कंपनी का आपको प्रोडक्ट नॉलेज, एरिया का knowledge, doctor wise survey, doctor wise number, mobile number and all thing you will have to collect and you will have to keep, because interview में आपसे वही सवाल सारे पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे क्या होगा फिर आपकी लाइफ बनी कि नहीं बनी। अगर आपने एक साल सर्वाइव किया और अपने कम्युनिकेशन को इम्प्रूव नहीं किया, नॉलेज को नहीं बढ़ाया, तो आपको बड़ी कंपनी नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे क्या हुआ, लाइफ आपकी ठीक ठाक चलती रहेगी, चलती रहेगी, लेकिन जिस तरीके से बननी चाहिए उस तरीके से नहीं बनेगी। और दोस्तों इसमें बाहर जाना पड़ता है, स्टे करना पड़ता है। अगर आपका प्रमोशन हो गया as A B M, R S M, Z S M, N S M, तो आपको बहुत जगहों पे जाना पड़ेगा, टोटली एग्री। उसका आपको पैसा मिलता है। तो कुछ लोगों को लगता है कि यहाँ पे क्या लाइफ है, बहुत घूमना पड़ता है, जाना पड़ता है, ये वो, तो आप यहाँ पे प्रोडक्ट मैनेजर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बी फार्मेसी हैं तो, एम बी ए हैं तो तभी आप उसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे प्रोडक्ट मैनेजर के लिए। बन गए ना लाइफ। इससे मुझे याद आया कि बहुत से लोग बोल रहे थे कि सर इस फील्ड में बी ए बी कॉम के बंदे आ रहे हैं, हमने तो बी फार्म किया हुआ है, हमने एम बी ए किया हुआ है, हमने ये किया हुआ है। दोस्तों देखिए कैसा होता है, जिसने जो किया है वो किया हुआ है, लेकिन क्या उसने अपने आप को उस हिसाब से ढाला है क्या? बीए के बंदे ने अपना कम्युनिकेशन बढ़ाया है क्या? बी फार्मेसी किया हुआ है लेकिन कम्युनिकेशन अच्छा नहीं है, नॉलेज अच्छा नहीं है, और वही बी फार्मेसी वाले बंदे का नॉलेज अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, तो कंपनी उसको पहला प्रेफरेंस देगी ना। लेकिन बहुत सारी कंपनियां ऐसी हैं जो ओनली साइंस बैकग्राउंड के ही बंदों को लेती है। और most important thing is that कि अगर प्रोडक्ट मैनेजर के लिए आपको अप्लाई करना है एनी कंपनी, जिस कंपनी में प्रोडक्ट मैनेजर की पोस्ट खाली होगी, अगर वहाँ पे आप अप्लाई करेंगे तो देखेंगे वहाँ पे बी फार्मेसी और एमबीए के बंदों को ही लिया जाता है।
देखिए क्या होता है कि आप कहीं सुनी बातों पे आ जाते हैं और तुरंत टेंशन में आते हैं। देखिए सबको अपना अपना काम करने का अधिकार है, हर कोई अगर इंसान यहाँ पे आया हुआ है तो काम करने के लिए आया हुआ है। कोई अपनी लगन से मेहनत से आगे जाता है तो समवेयर डिग्री मैटर नहीं करती। हाँ बाबा कि हाँ बंदा अच्छा काम कर रहा है लेकिन बंदे का नॉलेज बहुत ज़बरदस्त है, कम्युनिकेशन खतरनाक है, तो कंपनी क्यों कंप्रोमाइज़ करेगी, कंपनी लेगी ना। तो आप अपने कम्युनिकेशन को बढ़ाइए ना, अपने नॉलेज को बढ़ाइए ना, English को इंप्रूव कीजिए ना। मैंने बहुत से ऐसे बंदे देखे हैं जो जिनका क्वालिफिकेशन स्ट्रांग है लेकिन कम्युनिकेशन में मार खा रहे हैं, तो that is very very poor side, आपको वहां पे काम करना पड़ेगा। दोस्तों अगर IN SHORT बोलूं, मुझे इस वीडियो को लंबा नहीं करना है, LIFE बनती नहीं है, बनानी पड़ती है। और most important thing is that आपको अपने ऊपर भी बहुत सारा काम करना पड़ेगा। English का नॉलेज, प्रोडक्ट नॉलेज, एरिया का नॉलेज, डॉक्टर से रिलेशन, स्टॉकिस्ट से रिलेशन, इन सारी चीज़ों का आपको रखना पड़ेगा ध्यान, तभी आपकी बनेगी LIFE। वरना जो चल रहा है वो चलता रहेगा और आप ब्लेम, आप में से बहुत से लोग जो ब्लेम कर रहे हैं कि there is no LIFE, there is no LIFE, वो वैसा ही कहते रहेंगे। लेकिन ऐसा नहीं कि वो मे बी शायद वो इस फील्ड के लिए परफेक्ट ना हो, किसी और फील्ड के लिए परफेक्ट हो। ट्राई कर लीजिए ना फिर। अगर आपको लगता है कि there is no LIFE in MR job, तो आप किसी और कंपनी में, किसी और फील्ड में ट्राई करिए, छः महीने एक साल, नहीं समझ में आता है वापस आ जाइए, उसमें क्या है, यहाँ पे LIFE बना लीजिए, फिर उसमें क्या है। अगर आपको लगता है कि there is no LIFE, तो शायद एक साल दो साल के बाद लगे yes there is a LIFE, there is a LIFE, you can make a LIFE, yes I can make a LIFE in MR job field. So उसके लिए कम्युनिकेशन नॉलेज का होना है बहुत जरूरी, इसको बिल्कुल भी ना समझे मजबूरी। So thank you so much for watching video, please keep on watching, bye bye, take care.